आज हम देखेंगे तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोणों के उदाहरण। राहुल ने नीचे दिए चित्र को देखकर यह ज्ञात किया कि कोण एक और कोण दो तिर्यक छेदी रेखा जे के एक ही तरफ बने अंतः कोणों यानी इंटीरियर Angles का युग्म है। ज्ञात कीजिए कि राहुल की समझ सही है या गलत। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि वह रेखा जो एक ही तल में स्थित दो या दो से अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, एक तिर्यक छेदी रेखा यानी transversal कहलाती है। यहाँ हम देखते हैं कि रेखा J, रेखा K और रेखा L को दो भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, इसलिए वह एक तिर्यक छेदी रेखा है। प्रतिच्छेद करते हुए यह रेखा कुल आठ कोण बनाती है। इन कोणों में हमें देखना है कि कोण एक और कोण दो तिर्यक छेदी रेखा J के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का युग्म है अथवा नहीं। जैसा कि आप जानते हैं, वे दो कोण जो तिर्यक छेदी रेखा द्वारा प्रतिच्छेद की जाने वाली दो रेखाओं के मध्य है एवं तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ है, वे तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का युग्म कहलाते हैं। हम कोण एक और कोण दो के संदर्भ में देखते हैं कि कोण दो रेखा L और रेखा K के मध्य भी है और तिर्यक छेदी रेखा J के एक तरफ भी है, लेकिन कोण एक की बात करें तो यह तिर्यक छेदी रेखा के उस तरफ ही है जिस तरफ कोण दो है, लेकिन यह रेखा K और रेखा L के मध्य नहीं है, इसलिए हम इन दो कोणों को तिर्यक छेदी रेखा J के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का युग्म नहीं कह सकते, इसलिए राहुल की समझ गलत है। अगला उदाहरण, दी गई आकृति में रेखा L, रेखा N और रेखा M की तिर्यक छेदी रेखा है। ज्ञात कीजिए इस आकृति में तिर्यक छेदी रेखा L द्वारा बनाए गए अंतः कोण यानी इंटीरियर Angles कौन से हैं। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि तिर्यक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के मध्य हो अंतः कोण कहलाते हैं। इस आधार पर क्या आप बता सकते हैं यह अंतः कोण कौन से हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह रेखा M और रेखा N के मध्य में तिर्यक छेदी रेखा L द्वारा बनाए गए कोण हैं कोण तीन, कोण चार, कोण पाँच और कोण आठ। इसलिए दिए गए चित्र में ये सभी कोण अंतः कोण हैं।
अगला उदाहरण, दी गई आकृति में रेखा L, रेखा N और रेखा M की तिर्यक छेदी रेखा है। ज्ञात कीजिए इस आकृति में तिर्यक छेदी रेखा L द्वारा बनाए गए बाह्य कोण यानी एक्सटीरियर Angles कौन से हैं। जैसा कि आप जानते हैं, तिर्यक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के बाहर हो बाह्य कोण कहलाते हैं। इस आधार पर क्या आप बता सकते हैं यहाँ बाह्य कोण कौन से हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह रेखा M और रेखा N के बाहर तिर्यक छेदी रेखा L द्वारा बनाए गए कोण हैं कोण एक, कोण दो, कोण छह और कोण सात। इसलिए दिए चित्र में ये सभी कोण बाह्य कोण हैं। आज हमने देखे तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोणों के उदाहरण।